ना ज़मीं चाहिए, ना फलक चाहिए, मुझको मेरे सनम की झलक चाहिए। हाय एवरीवन, मैं हूँ रीना। स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Reena ki duniya। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो है valentine's day makeup look. तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा ट्विस्ट किया है, मैंने एक makeup look लुक से दो लुक को क्रिएट किया, एक साड़ी में और एक चाहे तो आप वेस्टर्न ड्रेस में इसे कैरी कर सकते हैं। तो आई होप ये छोटा सा वीडियो आपको हेल्पफुल लगे। तो बेसिकली इस makeup look में यहाँ पे मैंने brown smoky आई को क्रिएट करने की कोशिश की है, ताकि ये आप, ये जो लुक है आप साड़ी के साथ भी जाएगा आसानी से और वेस्टर्न ड्रेस के साथ भी आसानी से चला जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने अपने स्किन को प्रेप किया। यहाँ पे मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ, क्योंकि अभी ठंडी का मौसम है तो अगर आपकी स्किन ऑयली है तभी आप टोनर लगाएं, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद आप सीरम और कोई भी moisturiser लगा के अपने स्किन को प्रेप करिए। अब सबसे मेकअप स्टार्ट करने से पहले हमें चाहिए प्राइमर। तो यहाँ पे मैं मेकअप बेस प्राइमर लगा रही हूँ। ये प्राइमर बहुत ही बढ़िया है गाइस, इसे लगाते ही आपको इंस्टेंट ग्लो आ जाएगी। ये है Swiss beauty का प्राइमर। तो अब चलते हैं फाउंडेशन की ओर, क्योंकि यहाँ पे ये डे makeup look है तो यहाँ पे मैं अपने सीसी क्रीम को और फाउंडेशन को मिक्स कर रही हूँ। ज़्यादा ओवर भी नहीं करना चाह रही थी मैं और ना ही अंडर आपका मेकअप लगे, तो इस वजह से मैंने यहाँ पे सीसी क्रीम के साथ थोड़ा सा जो लाइट कवरेज देता है ना स्टे क्यूरकी का, उस फाउंडेशन को मैं मिक्स कर रही हूँ। तो दोनों को जब मिक्स करेंगे ना तो आपका जो मेकअप है एकदम नेचुरल लगेगा और ग्लोई ड्यूई लगेगा। तो यहाँ पे दोनों को मिक्स करके मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर से, ब्यूटी ब्लेंडर को पहले मैंने पानी में भिगो करके स्क्वीज कर लिया, उसके बाद इसे अप्लाई कर रही हूँ। तो इस तरह से आप पूरे फेस में दोनों के मिक्सचर को अप्लाई करें तो आप देख सकते हैं एकदम नेचुरल फिनिश आ गया है। ऐसा नहीं लग रहा है कि मैंने फाउंडेशन थोप रखा है। उसके बाद अब बारी आती है यहाँ पे कंसीलर की। तो मेरे अंडर आई के नीचे उतना दाग नहीं है, हल्का जहाँ जहाँ पिगमेंट है जैसे कि होठों के साइड में, तो वहाँ पे आ, मैं लगा रही हूँ। अच्छा, यहाँ पे जो मैंने कंसीलर लिया है ना वो लाइट शेड में लिया है, ताकि कंसीलर का यहाँ जो मेन काम है कि जब भी अगर आपके चेहरे पे लाइट फोकस पड़े या सनलाइट पड़े तो आपके आईज़ के नीचे या जो भी आपका हाईलाइटिंग एरिया है वहाँ पे ग्लो करे। That's why यहाँ पे मैंने लाइट शेड लिया है, क्योंकि मेरे स्किन में उतना पिगमेंट नहीं है, इस वजह से मुझे हाइड करने की कोई ज़रूरत नहीं। अब यहाँ पे थोड़ा सा मैंने makeup fixer लेके अपने कंसीलर को सेट किया है। पाउडर मैंने यहाँ पे बाद में यूज़ किया। सबसे पहले मैंने makeup fixer को लिया है और उसे कंसीलर जहाँ जहाँ मैंने यूज़ किया वहाँ पे सेट किया। फिर उसे थोड़ा सा सूखने के बाद ही तभी आप पाउडर लगाएँ तो आपका जो मेकअप है वो क्रीजी नहीं लगेगा। थोड़ा सा मैं यहाँ पे अपने लिप को मॉइस्चराइज़ कर रही हूँ। अब बारी आती है आईब्रोज़ की, तो यहाँ पे सबसे पहले मैंने आईब्रोज़ को फिल किया है। तो सेम मैंने Swiss beauty का पैलेट लेके अपने आईब्रोज़ को फिल किया है, जहाँ जहाँ भी गैप दिखता है, क्योंकि मेरा आईब्रोज़ तो मेरे शेप में है, बस मैंने उसे फिल किया है। अब बढ़ते हैं आई मेकअप की ओर। तो आई मेकअप करने से पहले अपने आईलिड में मैंने कंसीलर को लगाया है। कंसीलर लगाने से जो भी आप कलर लगाएंगे तो बहुत बढ़िया निकल के उभर के आएगा। तो यहाँ पे Wet n Wild eye shadow palette से ही मैं यहाँ पे, आ, आ, brown eye makeup look create कर रही हूँ। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे लाइट शेड को लिया है और अपने आईलिड के बीचों बीच लगाया। याद रखें आईलिड के बीचों बीच, ना ही कॉर्नर में, दोनों इनर कॉर्नर और आउटर कॉर्नर को मैंने छोड़ा, केवल बीच में इस तरह से सी शेप बनाते हुए आप लाइट brown कलर को लीजिए और अपने आईलिड पे लगाइए। देखिए मैं बता रही हूँ यहाँ पे कि दोनों तरफ मैंने गैप छोड़ा है और इस तरह से अप्लाई किया। अब उससे हल्का डार्क लेंगे, यानी चॉकलेट brown कलर लेके अपने आउटर कॉर्नर में प्लेस करूंगी और धीरे-धीरे उसे मैं ब्लेंड करूंगी। और उसी चॉकलेट brown कलर से मैं अपने क्रीज को भी देखिए डेवलप कर रही हूँ। धीरे धीरे ब्लेंड करते हुए एक क्रीज लाइन भी मैं डेवलप कर रही हूँ और दोनों को ब्लेंड भी करी ताकि दोनों के बीच में कोई हार्श लाइन नहीं दिखे। तो ये थोड़ा सा डार्क brown कलर है, इसलिए अच्छी तरह से धीरे धीरे करके आप इसमें ब्लेंड करें। ये देखिए क्रीज लाइन तक ही मैंने डार्क brown को ले गया है और उसे मैं धीरे धीरे ब्लेंड कर रही हूँ। तो इसी तरह टिप्स को फॉलो करते हुए मैंने नेक्स्ट टाइम में भी इस तरह किया है। पहले आउटर कॉर्नर में प्लेस करके फिर हल्का सा क्रीज लाइन ड्रॉ किया है और फिर उसे धीरे धीरे मैंने स्मज किया है। धीरे धीरे ब्लेंड करना बहुत ज़रूरी है गाइस। देखिए यहाँ पे मैं धीरे धीरे ब्लेंड कर रही हूँ। अब उससे भी हल्की लाइट कलर में मैंने brown कलर फिर से लिया और अपने इनर कॉर्नर में प्लेस किया है। देखिए एकदम उससे भी लाइट कलर को लेके इनर कॉर्नर में प्लेस किया। और ब्लेंडिंग बहुत ज़रूरी है गाइस। यहाँ भी थोड़ा सा मेरा गड़बड़ हो गया, मैंने पहली बार smoky eye क्रिएट करने की कोशिश की, बस हल्का सा ब्लेंडिंग में यहाँ पे थोड़ा सा मेसी हो गया है। तो मैं इसे साफ़ करूँ क्योंकि ये जो मेरा आई शेडो कलर है वो आई ब्रॉ बोन तक चला गया था, मुझे उतना दूर नहीं ले जाना था, तो मैंने उसे फिर से हल्का सा उसे साफ़ किया है। तो देखिए अभी मेरा जो makeup look है अभी ठीक लग रहा है। तो बोलते हैं ना प्रैक्टिस मेक परफेक्ट, तो पहली बार है smoky eye create कर रही हूँ गाइस, तो थोड़ा बहुत तो गड़बड़ तो बनता ही है।
तो अब चलते हैं आई लाइनर की ओर। तो यहाँ पे मैंने आई लाइनर भी लगा लिया। आप कोई भी, आपके पास जो भी आई लाइनर है, देन मस्करा आप अच्छी तरह से लगा ले अपर और लोअर आई लैशेस दोनों में। अब बारी आती है काजल की, तो सेम मैं हमेशा बोलती हूँ काजल आप अपर और लोअर आई लैशेस दोनों में लगाएं। इस तरह से आंखें आपकी थोड़ी बड़ी भी दिखेगी। तो इस तरह से मैंने दोनों आइज़ में काजल भी लगा लिया है। अच्छा, जो मैंने ऊपर में कलर जो लिया था डार्क चॉकलेट कलर, उसी को मैं नीचे लोअर आइज़ में लगा रही हूँ, काजल के जस्ट नीचे हल्का सा, और वो भी मैं पूरे आइज़ तक नहीं ले जा रही हूँ, बस हाफ तक ले जाके उसे धीरे धीरे स्मज कर रही हूँ। पूरा इनर कॉर्नर तक नहीं ले जा रही हूँ, बस हाफ में लेके उसे स्मज किया है। तो इस तरह से है मेरा आई मेकअप। अब बढ़ते हैं कॉन्टोर की ओर। तो यहाँ पे कॉन्टोर आप देखिए मैं कॉन्टोर कर रही हूँ। आप ना अपने चिक में इस तरह से हाथ लगाएंगे तो आपको जहाँ हॉलो पार्ट दिखेगा ना, आपको वहीं तक कॉन्टोर करना है। तो वही मैं आपको बता रही हूँ कि इस तरह से टच करते हुए आप कॉन्टोर करिए। उसके बाद मैं नीचे चिक में कर रही हूँ, चिन एरिया में थोड़ा सा मेरा डबल चिन दिखता है, दैट्स वाई. आप नोज़ को भी कर सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको एक टेक्निक बताऊँगी, ये भी मैंने सीखा है गाइस, मैं भी सीख ही रही हूँ, तो मैंने सोचा आप सभी के साथ भी शेयर करूँ। तो कॉन्टोरिंग जब आप करते हो ना, तो जब ब्लेंडिंग होता है, ये मिस्टेक मैंने किया है, मुझे पता है, ब्लेंडिंग आप अपर की तरफ करें, है ना, इस तरह से आप देख सकते हैं, डैब डैब करते हैं आप अपर की तरफ करें तो आपको एक लाइन क्रिएट होगा। आप अगर राउंड राउंड करेंगे तो वो अच्छा नहीं आएगा। तो इस तरह से आप अपने ब्यूटी ब्लेंडर को इस तरह से पकड़े और अपर की तरफ, जैसे मैं यहाँ पे ब्लेंड कर रही हूँ, इस तरह से आप ब्लेंड करें। कॉन्टोर क्यों करते हैं गाइस? क्योंकि हमारे चेहरे को एक डायमेंशन मिले। आप देखे थे ना, अगर जब आप फाउंडेशन लगाएंगे तो आपका चेहरा फ्लैट दिखेगा, आपको कहीं लाइन नहीं दिखेगा। और ऐसे ओरिजिनल चेहरे पे हम लोग को लाइन दिखता है ना, एक तरह से वो शैडो दिखता है। तो यहाँ पे मैं कॉन्टोर कर रही हूँ ताकि हमारे चेहरे पे एक डायमेंशन मिले, एक शैडो मिले, ताकि आपको जो भी सनलाइट आपके चेहरे पे लगे तो वहाँ पे वो ग्लो करे। अब बारी आती है यहाँ पे हाईलाइटर की। तो मैंने सेम पैलेट से सिल्वर कलर के हाइलाइटर को लिया है और अपने जहाँ भी हाईलाइटिंग एरिया है सब जगह मैं हाईलाइट कर रही हूँ। Tip of the nose, chin area, यहाँ पे ची, चीक एरिया, इस तरह से। अब बारी आती है ब्लश की, तो मैंने यहाँ पे पीच और पिंक कलर को ब्लश को लेके अपने चिक पे लगाया है। दोनों का मिक्सचर मुझे अच्छा लगता है गाइस, ना ज़्यादा लगता है ना कम लगता है। तो इस तरह से थोड़ा सा हाईलाइटिंग कम हो गया तो मैंने फिर से लगा लिया। अब बारी आती है लिपस्टिक की, तो यहाँ पे मैंने रेड कलर की लिपस्टिक लगाई है क्योंकि वैलेंटाइन डे है तो रेड तो बनता ही है। और बाद में मैंने यहाँ पे makeup fixer से अपने मेकअप को क्रिएट कर लिया। तो ये है मेरा फाइनल लुक। तो कैसा लगा लुक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट मैंने इसे साड़ी के साथ भी ट्राई किया है, थोड़ा सा यहाँ पे हैक लगाया है, मैंने एक मोती की माला को अपने हेयर बैंड के जैसा यूज़ कर लिया है, तो आप भी ज़रूर यूज़ करें। तो मिलते हैं ऐसे ही बेहतरीन वीडियो के साथ। Till then bye bye.